अब तक आपने केवल निजी स्कूलों की सुविधाओं और भव्यताओं के चर्चे सुने होंगे, लेकिन अब करनाल के सरकारी स्कूल निजी स्कूलों को कड़ी टक्कर देने की तैयारी में हैं। शहर के सरकारी स्कूलों को अगले एक पखवाड़े यानी दिसंबर में प्रदेश में अपनी तरह के पहले स्मार्ट कक्षाओं की सौगात मिलने जा रही है। पुराने ढर्रे को छोड़ स्मार्ट कक्षाओं में विद्यार्थी नए जमाने के अनुकूलीय तौर तरीकों से पढ़ना सीखेंगे। उपायुक्त एवं स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के सी ई ओ निशांत कुमार यादव ने बताया कि शहर के नौ स्कूलों में तिरपन क्लासरूम तैयार करने का प्रोजेक्ट था, जो लगभग पूरा हो गया है। इसके तहत सात स्कूल मुकम्मल हो गए हैं, जबकि दो में कार्य तेजी से चल रहा है, जो नवंबर अंत तक पूरा हो जाएगा। इन स्कूलों में राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक व प्राथमिक विद्यालय model town, urban state sector तेरह के कन्या उच्च विद्यालय व प्राइमरी स्कूल, रेलवे रोड स्थित लड़के व लड़कियों के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय, सेक्टर छह के दो स्कूल तथा राजकीय प्राइमरी स्कूल नंबर चार शामिल हैं। सी ई ओ ने बताया कि स्मार्ट क्लासरूम के प्रोजेक्ट से करनाल हरियाणा का एकमात्र पहला शहर बन गया है, जहां स्मार्ट कक्षा में विद्यार्थी स्मार्ट इंटरैक्शन टी वी व रोबोटिक तथा स्टेम लैब से पढ़ाई सीखेंगे। प्रत्येक क्लासरूम में दो दो सी सी टी वी कैमरे, पब्लिक एड्रेस सिस्टम तथा कक्षा के बाहर अटेंडेंस के लिए R F I D machine, जिसमें तीन तरीके फेस, बायोमेट्रिक और R F I D card से हाजिरी लग सकेगी। जबकि स्टेम लैब में थ्री डी मॉडल के जरिए विद्यार्थी एक्सपेरिमेंट करेंगे और रोबोटिक लैब में एडवांस प्रोग्रामिंग के जरिए विभिन्न प्रकार के यांत्रिकी मॉडल बना सकेंगे। प्रत्येक ऐसी कक्षा में विद्यार्थियों के समक्ष पैंसठ इंच की एक बड़ी टच स्क्रीन होगी। इसे स्मार्ट इंटरैक्टिव एल ई डी display का नाम दिया गया है। स्क्रीन पर विशेष किस्म के पेन के साथ साथ हाथ की उंगली से भी लिखा जा सकता है। उपायुक्त ने बताया कि स्मार्ट कक्षाओं में विद्यार्थियों को वीडियो, ऑडियो व एनिमेशन के जरिए पढ़ाया जाएगा। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि करनाल में स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत काफी कार्य किया जा रहा है और जल्द ही शहर को स्मार्ट सुविधाओं की सौगात मिलेगी। गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल के प्रिंसिपल महेंद्र नरवाल ने बताया कि स्मार्ट स्कूलों में चार स्टेम व चार रोबोटिक यानी आठ लैब का प्रावधान किया गया है। स्मार्ट क्लासरूम के बाहरी दीवारों पर बाला यानी बिल्डिंग एज लर्निंग एड के तहत आकर्षक पेंटिंग से पढ़ाई के मॉडल, गणित के सूत्र और सामान्य व भौगोलिक ज्ञान को दर्शाने वाले चित्र भी लगाए गए हैं, ताकि विद्यार्थी इनका अवलोकन कर सीख सके।
उन्होंने कहा कि आने वाले समय को देखते हुए शिक्षा तकनीक को अपग्रेड किया जा रहा है ताकि कोई भी बच्चा अच्छी शिक्षा से वंचित न रहे। उन्होंने कहा कि स्मार्ट शिक्षा प्रदान करने के लिए अध्यापकों को विशेष प्रशिक्षण दिया जा रहा है। करनाल से Samachar Express की रिपोर्ट।
जितने भी क्लासरूम्स हैं प्लस जो स्कूल प्रमाइसेस हैं वहाँ पे सी सी टी वी कैमरे लगाने का भी प्रावधान इसमें है। और जो हेड टीचर का या प्रिंसिपल का जो रूम है उसमें एक बड़ा एल ई डी बॉक्स लगा करके सभी सी सी टी वीज़ की जो डिस्प्ले है वो उस एल ई डी पे होगा। इसके अलावा इन स्कूलों में रोबोटिक्स और स्टेम लैब भी एस्टेब्लिश किए गए हैं और जो बच्चों की अटेंडेंस है उसके लिए बायोमेट्रिक अटेंडेंस सिस्टम लगाया गया है, जिसमें तीन तरह के प्रावधान हैं। या तो थंब इम्प्रेशन के ज़रिए हाज़िरी लगाई जा सकती है, या फेशियल रिकग्निशन के थ्रू, या आर एफ I D के थ्रू जो है बच्चों की अटेंडेंस लगाई जा सकती है। इस प्रकार से एक कंप्लीट सा पैकेज है ये। और हमारी जो नौ स्कूल हैं वो इसको बन करके तैयार हो गई हैं और हमें उम्मीद है कि आने वाले दस से पंद्रह दिन में इसको जल्द ही इनॉग्रेट करके और शिक्षा विभाग को सुपुर्द कर दिया जाएगा।
सर, स्मार्ट सिटी के तहत अब तक कितना काम वर्क पूरा हो चुका है और कब तक कंप्लीट हो जाएगा?
स्मार्ट सिटी में लगभग पंद्रह के करीब करीब प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो अभी चल रहे हैं, अलग अलग स्टेज पे हैं। कुछ नए प्रोजेक्ट्स भी टेकअप किए जा रहे हैं। जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है उनकी रेगुलर मीटिंग होती है और उसमें नए प्रोजेक्ट्स अप्रूव किए जाते हैं। तो अभी सरकार से जो दूसरी किश्त है वो अच्छी बात यह है कि सरकार से सेकंड इंस्टॉलमेंट अभी मिल गई है। भारत सरकार से अड़सठ करोड़ की जो सेकंड इंस्टॉलमेंट है वो स्मार्ट सिटी को पिछले हफ्ते ही हासिल हुई है और इतनी ही अमाउंट हरियाणा सरकार भी smart city Karnal smart city को देगी। तो फंड्स के मामले में स्मार्ट सिटी के पास काफ़ी अच्छी संख्या में फंड्स हैं और आगे और भी फर्दर प्रोजेक्ट्स टेकअप किए जाएंगे।
दी जा रही है।
स्मार्ट सिटी की तरफ से जो है इस विद्यालय में और पूरे करनाल में जो है फिफ्टी थ्री रूम्स को जो है स्मार्ट रूम बनाया जा रहा है, जिसमें से स्मार्ट स्क्रीन लगी हुई है, जिसके अंदर सिलेबस पहले से फिटेड है। वो लगभग चौंसठ इंच की स्क्रीन है, उसमें आप ब्लैक बोर्ड का काम भी कर सकते हैं, बाकी उसका काम भी कर सकते हैं। और इससे एक नई तकनीक के माध्यम से जो बच्चों को जो है इंटरेस्ट इंटरेस्ट क्रिएट होगा, कोई पुराने डर से चलने वाली शिक्षा से वो मुक्ति मिलेगी और वो बच्चों का इंटरेस्ट क्रिएट होगा तो बच्चे इसमें अच्छे से जो है शिक्षा ग्रहण कर पाएंगे।
तो इससे क्या फ़ायदा होगा बच्चों को और बेनिफिट इसमें अपग्रेड हुआ है सिस्टम पहले से?
हाँ, इसमें आप ये मान के चलें कि अब बच्चा जब स्कूल में एंटर करेगा तो एक R F I D system लगाया गया है यहाँ पे। वो जैसे ही बच्चा एंटर करेगा उसके एक सिस्टम के आगे से वो गुजरेगा तो उसकी अटेंडेंस जो है तुरंत ऑनलाइन लग जाएगी और जब बच्चा स्कूल से बाहर जाएगा तब भी इसी प्रकार से होगा। तो बच्चे की वो हम लोकेशंस को भी ट्रेस आउट कर सकते हैं कि बच्चा विद्यालय के अंदर आया या नहीं आया, तो तुरंत मैसेज जो है पेरेंट्स पे भी और हमारे पास भी तुरंत आ जाएगा कि वो बच्चा जो है स्कूल में काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, स्कूल में उसने एंटर किया है या नहीं किया है। इससे बच्चों की सिक्योरिटी, क्योंकि गर्ल्स स्कूल है विशेष तौर से, तो तो बच्चों की जो सुरक्षा है वो एक भी एक प्रकार से अच्छी तरह से निश्चित हो पाएगी।
तो शिक्षा के स्तर में भी काफ़ी सुधार होगा और प्राइवेट स्कूलों को टक्कर देने की तैयारी है।
हाँ, मैं, मेरा मानना यह है कि लगभग अब करनाल की अगर हम बात करें तो करनाल में इस तरह से गवर्नमेंट स्कूलों को जैसे अपग्रेड किया जा रहा है तो प्राइवेट स्कूलों से भी अच्छी तकनीक से जो हम बच्चों को पढ़ा पाएंगे। सभी टीचर्स जो है ट्रेनिंग एक बार तो हो चुकी है, दूसरी बार ट्रेनिंग लेकर जो है बच्चों को अच्छी शिक्षा दे पाएंगे। और जो हमारे पास जो गरीब परिवारों के बच्चे हैं वो एक अच्छी शिक्षा से वंचित ना रहे, इस कारण से जो है इन विद्यालयों को जो अपग्रेड किया जा रहा है। और ये स्मार्ट क्लासरूम्स का जो प्रोजेक्ट है, मेरे अगर मेरी अपनी व्यक्तिगत राय आप माने तो बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और इससे वह स्कूल को भी और बच्चों को भी बहुत ज़्यादा लाभ होने वाला है। और प्राइवेट स्कूलों से इस बार अगर हम बात करें तो प्राइवेट स्कूलों से सौ सवा सौ बच्चा जो हमारे स्कूल में एडमिशन ले चुका है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.